Hello dear students and all respected viewers myself Pritam sir and now we will see the next lesson of second standard in math subject that is fun with line तो अहाँ dear students आज हम देखेंगे fun with line तो जो line है उसके साथ हम कैसे मज़े कर सकते हैं ये आज हम सीखेंगे और मज़े करते करते हम क्या क्या lines draw कर सकते हैं, line कैसी कैसी होती हैं ये भी हम सीख लेंगे तो ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जो हमारा चैनल है The Aria Academy चैनल यहाँ पर 1st standard से लेकर के 12th standard तक के almost सभी subjects cover किये जा रहे हैं तो आप लोग अपने friends को अपने relatives को भी ये link share करें और उन्हें इस चैनल के बारे में बताएं ताकि वो भी इस चैनल से अपनी पढ़ाई जो टुकी हुई है इतने दिनों से उसको start कर सके और continue रख सकें तो आईए dear students start करते हैं fun with line तो if we hold a thread in our two hands and stretch it tight अब कह रहा है एक condition दे रहा है कि if we hold अगर हम पकड़ते हैं क्या पकड़ते हैं अग थ्रेड थ्रेड मिन्स धागा तो अगर हम धागा पकड़ लेते हैं और उसे in our two hands तो देखिए आपका ये one hand and then second hand दोनों हैंड में आपने जो थ्रेड है यह जो द्रहगा है उसको इदा मच्छे तरीके से पकड़ लिया है and stretch it और उसे क्या कर दिया तान दिया stretch करना मतलब खीचना तो इदम खीचा है तो आप देख सकते हैं कि यह जो भी थ्रेड है थ्रेड कितना स्ट्रेट हो गया तो यह हमारा हो गया तो हमें क्या मिलेगी है कि स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी अब देख सकते हैं कि यहां पर यह दोनों हाथ के बीच में हमारा थ्रेड है और थ्रेड इदम tightly हमने stretch कर दिया तो हमें स्ट्रेट लाइन मिल गई then क्या कह रहा है if we let it hang loose we get a curved line तो यहां पर अगर अपने हाथों को हमने थोड़ा सा ढीला कर दिया लूस कर दिया तो यही जो हमारा थ्रेड है वो देख सकते हैं आप भी curved हो गया तो हमें मिल जाएगा curve line क्या मिलेगा curve line तो dear students किस तरह की lines होती है एक होती है straight line एक होती है curved line तो कितना easily हमने सीख लिया एक thread ले करके अपने हाथों से use करके हमने सीख लिया अगर हमने उसको straight पकड़ा straight hold किया तो straight line अगर हमने उसको loose कर दिया तो curved line तो इस तरह के से हमने दो line देख लिया देख लिया देख लिया देख लिया तो इसकी spelling भी लिखिये 5 से 10 ताइम और इसे learn कर लिजे straight line curved line और यह हमें कब मिलेगी यह तो हमने देखी लिया है आईए फिर आगे देखते हैं in this book we shall be learning about the straight line and so when we say line we mean straight line तो dear students यहाँ पर हम सिर्फ straight line पढ़ेंगे curved line नहीं पढ़ेंगे यह हमारा curved line था यह नहीं पढ़ेंगे यह हमारा straight line है यह पढ़ेंगे तो जहाँ पर भी line क जाएगा तो वहाँ पर आपको समझना है कि straight line है कौन सी line है straight line तो आएए देखते हैं कि आगे हम किस तरीके से fun कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए यह कौन है तो यह है सुहानी यह कौन है यह है उजाला और यह है हमारी परी तो यह तीनों खड़ी है और अलग-अलग अनगा है सुरी अनगा देन हमीदा तो सुरी सुहानी परी और उजाला आप लोग रिप्लेस हो गए हो नेहा अनगा और हमीदा से तो नेहा ड्रिव वर्टिकल और स्टैंडिंग लाइन तो यहाँ पर नेहा क्या कर रही है वर्टिकल आप देख सकते हैं ऐसी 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 draw की एथ इसको हम क्या कहेंगे vertical और standing line vertical और standing line तो vertical standing इनकी भी spelling write down करके learn कर लेज़े और यह जो आप देख रहें तो straight ऐसे जो line है इसको standing और vertical line कहते हैं तो V E R T I C A L vertical और standing S T A N D I N G standing line vertical और standing line जो अनगा है drive उसने खीचा है, drew, draw का second form है, horizontal और sleeping line, क्या, horizontal और sleeping line, तो यह horizontal की spelling है, sleeping की spelling, तो horizontal की spelling, h-o-r-i-z-o-n-t-a-l, horizontal और sleeping, yes, l-e-p-i-n-g, sleeping lines, तो यहां पर आप देख सकते हों कि जो अनगा है, वो इस तरीके से line कीच रही, कीच रही कि नहीं कीच रही है, तो यह हमारा हो जाता है, horizontal या sleeping lines, then आते हैं हम हमीदा पर, तो हमीदा ड्रीव, inclined or sloping line, what, inclined or sloping lines, तो हमीदा, inclined or sloping lines कर रही, तो वो कैसी है, आप कह सकते हो, आड़ी टेड़ी है, तो इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, तो इसको हम कहते है, inclined or sloping, यह इस तरीके से भी हो सकता, इस तरीके से भी जो होगा, वो हमारा क्या होगा? sloping और inclined line होगा, then यहाँ पर हम activity करेंगे, और वो activity क्या है? कि हमें लेना है एक paper, हमें का करना है? लेना है एक paper और उस paper को हमें कैसे करना है? vertically horizontally and inclined line की तरह fold करना है है ना? तो यहाँ पर देखिये paper हमने ले लिया paper को ऐसे fold किया तो इस तरीके से देखी eck line बन रही है तो यह हमारी कॉनसी राइन है吧 बलग Craか लाइन कॉनसी राइन राइन यहाँ पर हमने कागश को इस paper खो 550 किया तो हमारी इस तरीके से लाइन बन रही है तो यह हमारी ऑरिजंटल मे fitted sleeping यह इससे क्या कहेंगे जो straight ऐसे रहेगी इसको standing या vertical और जो इस तरीके से रहेगी line उसको हम कहेंगे horizontal या sleeping यहां पर हमने इसे ऐसे fold किया है तो हमारा inclined हुआ कि नहीं हुआ तो यह inclined या फिर इसी को हमने क्या सिखा था inclined को चली देख लेते हैं मेरे विधान सो तर गया sloping line sloping and inclined line यह यहां पर हमारा बन गया इस तरीके से तो यह हो गया vertical या standing horizontal या sleeping और यह inclined line then draw lines like one sound below अब आपको इसी तरीके से lines draw करने जैसा कि आप यहां देख सकते हो तो यहां पर देखे इस तरीके से line draw की गई है तो यह हमारा क्या है yes horizontal या sleeping और इस तरीके से जो की गई है very good vertical और standing और यह हमारे inclined या फिर sloping line तो इस तरीके से dear students हमने क्या किया है कि इसे सीख लिया है और अब यहां पर हमें क्या करना है एक और activities दी हुई है कि यहां पर हमें कुछ objects दिये हैं उनकी help से line draw करनी है तो यहां पर हमारे पास एक textbook या sorry notebook अभी आप ले सकते हैं उसकी थूप pencil से आप जब ऐसी line खीचोगे तो एक ऐसी line हो जाएगी हमारी very good, vertical और standing line और यह क्या हमारा एक box है उस box से अगर हम इस तरीके से line कीच रहे हैं तो यह हमारा क्या हो जाएगा sloping line या फिर inclined line ठेक ऐसे ruler लेकर के हमने ruler को थोड़ा सा टेड़ा करके अगर line कीचा तो वह हमारी line कैसे हो जाएगी inclined या फिर आप कह सकते हो कि sloping line हो जाएगी और just by hand अगर आप इस तरीके से खीच रहे हो अगर straight आपने खीच यह तो वह हमारा हो जाएगा vertical standing अगर आपने slope दे दिया तो हो जाएगा sloping और क्या कह रहे हो sloping और inclined line या आईए तो आगे चलते हम अब यहाँ पर कह रहा है identify the shapes and color them तो dear students यह वाला काम आप घर पे कर लेना इदम easy तरीके से यहाँ पर आपको हर एक shape को identify करना है उनको color भी करना है तो identify करने के लिए जो shapes है आप देख सकते हो कि इस तरीके के shape है इस तरीके के shape है फिर यह shape है तो इन shapes को हमें color करना है तो बताया भी जा रहा तो यह वाला shape आपको दिख रहा है समोसे की तरह उसको red color से और जो आपको गुलाब जामून की तरह मिठाई की तरह दिख रहा है गोल गोलाली मिठाई उसको yellow color से और जो आपको कहते है ना पेड़ा होता ना फिर क्या कहो गया आप इसे के कुछ तरीके से मिल सकता है तो वैसा या फिर braid yes braid जो है इस shape का होता तो इस color इसे आपको blue color से करना है तो dear students यह आपके घर के लिए मैं दे रहा हूँ exercise तो यह वाला जो है आप खुछ से complete करिएगा खुछ से बनाईएगा अब मैं सिर्फ आपको यह बता देता हूं कि यह जो समोसे की तरह देख रहा था रसगुले की तरह और braid की तरह इसको नाम क्या है इसका geometrical नाम क्या है तो इसे हम कहते हैं triangle इसे कहते हैं circle और इसे हम कहेंगे square क्योंकि सब जगह से वो same है अगर यही structure इस तरीके से होता कि इसके four sides equal नहीं होते सिर्फ opposite sides equal होते तो वो हमारा हो जाता rectangle क्या हो जाता rectangle तो हमने triangle circle और square देखा है तो वही चीज आप यहाँ पर देखोगे और यह square कभी-कभी rectangle वाला shape भी यहाँ पर है तो rectangle वाले shape को triangle वाले shape को और जो हमारा circle है उस वाले shape को हमें क्या करना है color करना है और color के name दे देगे है triangle को red से जो हमारा round shape है circle shape उसको yellow से और जो आपका rectangle या आपका square होगा उसे blue color से क मजली जी इसे करके आप कमेंट में हमें बताया कि हमने complete कर लिया है और इसे आप अपने घर पर practice करिए अब हम next lecture में मिलेंगे या next video मिलेंगे next explanation के साथ नए मैट्स के या फिर जोमेंटर की जो भी से उनको सीखेंगे तब तक के लिए good bye and take care